नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज शिक्षक दिवस। शिक्षक दिवस के अवसर पर रविवार को राज्य के कई शिक्षक सम्मानित किए जाएंगे। इनमें एक शिक्षक को जहां राष्ट्रीय पुरस्कार मिलेगा, वहीं छह शिक्षकों को राज्य स्तरीय तथा 120 शिक्षकों को जिला स्तरीय पुरस्कार दिया जाएगा। बता दें, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जमशेदपुर के राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयनित हिंदुस्तान मित्र मंडल मिडिल स्कूल के शिक्षक मनोज कुमार सिंह को यह पुरस्कार ऑनलाइन प्रदान करेंगे। मनोज कुमार सिंह रांची के डोरंडा स्थित एनआईसी से इस कार्यक्रम से जुड़ेंगे। बता दें, कोरोना के कारण इस बार भी राष्ट्रपति का कार्यक्रम ऑनलाइन हो रहा है। वहीं राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए देश भर के चौवालीस शिक्षकों का चयन किया गया है, जिनमें एक झारखंड के हैं। झारखंड विधानसभा में नमाज अदा करने के लिए कमरा आवंटित। झारखंड विधानसभा की नई बिल्डिंग में नमाज पढ़ने के लिए कक्ष आवंटित किया गया है। इस संबंध में झारखंड विधानसभा सचिवालय की ओर से गुरुवार को आदेश जारी किया गया है। इसके साथ ही विधानसभा के कक्ष संख्या 348 को नमाज पढ़ने के लिए आरक्षित किया गया। बता दें, अधिसूचना पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए झारखंड के पूर्व विधानसभा अध्यक्ष तथा भाजपा के वरिष्ठ नेता सीपी सिंह ने कहा कि हम नमाज के लिए कक्ष आवंटित किए जाने के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन हमें विधानसभा भवन परिसर में हनुमान मंदिर बनाने की अनुमति मिलनी चाहिए। अगर विधानसभा अध्यक्ष मंदिर बनाने की अनुमति प्रदान करते हैं तो हम अपने खर्च पर इसे तैयार कराने की जिम्मेदारी लेते हैं। आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को भी मिलेगा अंडा। सेविकाओं को आंगनबाड़ी में आने वाले बच्चों की देखभाल अपने बच्चे की तरह ही करना चाहिए। सेविका नियमित देखभाल कर महिला और बच्चे दोनों को स्वस्थ रखने का काम कर सकती है। लक्ष्य और चुनौती यही है कि दो वर्षों में आंगनबाड़ी से जुड़े सभी महिलाएं और बच्चे स्वस्थ रहे तथा कोई कुपोषित न रहे। इसलिए Hemant Soren सरकार आंगनबाड़ी केंद्र में आने वाले बच्चे के लिए अंडे की सुविधा उपलब्ध कराएगी। सरकार भी इसे लेकर गंभीर है कि माता और बच्चों को भरपूर पोषण आहार मिले। यह बातें महिला बाल विकास व सामाजिक सुरक्षा मंत्री जोबा मांझी ने मोराबादी मैदान में आयोजित पोषण माह पर जागरूकता सह पोषण संकल्प दिवस पर कही। झारखंड से दूर रहे मानव तस्कर, नहीं तो होगी कार्रवाई, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि उनकी सरकार मानव तस्कर से हरेक झारखंडवासी को बचाने के लिए प्रतिबद्ध है। हमने इस खतरे को पहले ही काफ़ी झेला है, लेकिन अब और नहीं। यदि मामला तस्करी से जुड़ा है तो उन्होंने तस्करों को झारखंड से दूर रहने की चेतावनी दी है, अन्यथा उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। ये बातें उन्होंने तस्करी के शिकार एतवरिया की बारह बरस बाद हो रही घर वापसी पर कही है। मुख्यमंत्री के निर्देश पर एक बार फिर अपने परिजनों से बिछड़े और मानव तस्करी के शिकार आदिवासी महिला को मुक्त कराया गया है।
झारखंड में दिनों दिन बढ़ रहा प्रदूषण, रामेश्वर उरांव। झारखंड सरकार के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि प्रदेश में प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड प्रदूषण को रोकने में सक्षम नहीं है। बोर्ड एनओसी देने और उसे रोकने मात्र का काम करने में जुटा है, जबकि बोर्ड का मुख्य काम प्रदूषण नियंत्रण होना चाहिए। गैर सरकारी संस्थाओं सीड और असर की ओर से पत्रकार प्रशिक्षण कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उरांव ने कहा कि उद्योग और विकास से संबंधित अन्य कार्यों व कार्यक्रमों को रोका जा सकता है, लेकिन इंसानी जरूरतों और उत्पादन के बीच की रेखा को तय करना होगा। रिम्स में जल्द होगा किडनी ट्रांसप्लांट। रिम्स जल्द ही अंग प्रत्यारोपण में देश का बारहवां और झारखंड का पहला सरकारी अस्पताल बनने जा रहा है। किडनी ट्रांसप्लांट के साथ राज्य के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल के नए अध्याय की शुरुआत होगी। बता दें, अस्पताल प्रशासन जी जान से इसकी तैयारी में जुटा है। यह जानकारी रिम्स निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद ने शुक्रवार को दी। डॉक्टर प्रसाद ने कहा कि मल्टी ऑर्गन फेल्योर की समस्या बढ़ गई है। अंग प्रत्यारोपण ही इसका विकल्प होता है, लेकिन जरूरत के मुताबिक अंग दान नहीं होता है। लातेहार पुलिस ने हथियार के साथ चतरा का नक्सली को किया अरेस्ट। झारखंड के लातेहार जिले के पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन को मिली गुप्त सूचना के आधार पर बालूमाथ थाना पुलिस ने टीएसपीसी का एक सक्रिय उग्रवादी प्रदीप कुमार गांझू को गिरफ्तार किया है। उसकी गिरफ्तारी एक छापेमारी अभियान चलाकर बालूमाथ थाना क्षेत्र के राजगुरुग्राम के जिरहुला टोला के समीप उत्तरी पहाड़ के जंगल से किया गया है। बता दें, गिरफ्तार उग्रवादी चतरा जिले के कुंदा थाना क्षेत्र के लुकैया ग्राम का रहने वाला है। गिरफ्तार उग्रवादी का आपराधिक इतिहास खंगाला जा रहा है। इस आशय की जानकारी पुलिस अधीक्षक ने एक प्रेस वार्ता में दी है। बिना सूचना के नक्सल क्षेत्रों में निकल रहे पुलिस के जवान। नक्सल प्रभावित जिला क्षेत्र के पुलिस पिकेट में प्रतिनियुक्त जवान बिना अनुमति अपने पिकेट से बाहर निकल रहे हैं। उन पर उनके पदाधिकारी का नियंत्रण नहीं है। सावधानी नहीं बरती गई तो बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। बता दें, झारखंड पुलिस के आईजी अभियान अमोल वेणुकांत होमकर ने यह चिंता जताई है। गृह रक्षकों की प्रतिनियुक्ति का आदेश। गृह विभाग ने एक बार फिर राज्य सरकार के विभागों में गृह रक्षकों की प्रतिनियुक्ति किए जाने से संबंधित आदेश सभी अपर मुख्य सचिव, सभी प्रधान सचिव, सभी सचिव, सभी विभागाध्यक्ष, सभी आयुक्त, सभी उपायुक्त को दिया है। बता दें, इससे पहले 12 अप्रैल 2021 को भी राज्य सरकार ने सभी विभागों में सुरक्षा कार्य में निजी सुरक्षा गार्ड की सेवाएँ नहीं लेने और आवश्यकता अनुसार गृह रक्षकों की ही प्रतिनियुक्ति करने संबंधित आदेश जारी किया था। झारखंड में नौ नए केस मिले हैं, जो रांची से छः हैं। बता दें, झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 133 है। वहीं भारत में बयालीस हज़ार छः सौ तीन नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख तीन हज़ार छः सौ छियालीस।
रांची उपायुक्त पर रिश्वत का आरोप लगाने वाला बयान से पलटा। रांची के उपायुक्त छवि रंजन पर आर्म्स लाइसेंस के नाम पर तीन लाख बीस हजार रुपये घूस मांगने का आरोप लगाने वाला संवेदक ओम प्रकाश शर्मा अब अपने बयान से पलट गया है। उसने दक्षिण छोटा नागपुर प्रमंडल डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी को पत्र लिखकर माफी मांगी है। उसने अपने माफीनामा पत्र में लिखा है कि उसने बतौर समाज सेवी के भाव से चेक काटा था, परंतु संस्था द्वारा चेक वापस कर दिया गया। झारखंड हाई कोर्ट के आदेशों की कॉपी होगी लेमिनेट। झारखंड हाई कोर्ट के सभी आदेशों की प्रति को लेमिनेट किया जाएगा। इसको लेकर झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने आदेश पारित किया है। दरअसल जस्टिस आनंद सेन की अदालत में शनिवार को वर्ष 2012 के एक मामले की सुनवाई हो रही थी। इस दौरान अदालत ने पाया कि इस मामले की फाइल में अदालत के पूर्व आदेश की कॉपी जीर्ण शीर्ण हालात में है। आदेश की प्रति कई जगहों से फटी भी है, जिसे अच्छी तरह से पढ़ने में काफ़ी कठिनाई हो रही है। रांची में तेजी से बढ़ रहे कैंसर के मामले। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी उपचार योजना में अधिकतर मामले कैंसर के आ रहे हैं। बता दें, राजधानी रांची में पिछले पाँच माह में कैंसर के इलाज के लिए करीब 80 लाख रुपए पीड़ितों को दिए गए हैं। इस वर्ष अप्रैल से अगस्त तक आए सभी 26 आवेदन कैंसर की बीमारी से झूल रहे मरीजों के हैं। इनका इलाज 45 अस्पतालों में चल रहा है। बता दें, बीमारी की गंभीरता के अनुसार मरीजों को योजना के अधिकतम लाभ के रूप में पाँच लाख रुपए की सहायता उपलब्ध कराई जाती है। पानी के लिए परेशान है लोहरदगा की जनता। झारखंड के लोहरदगा जिले के शहरी क्षेत्र में पिछले पाँच दिनों से जलापूर्ति नहीं हो पा रही है। लोग पानी की एक एक बूंद के लिए परेशान हैं। स्थानीय लोग पानी के लिए इधर उधर भटक रहे हैं। आए दिन तकनीकी खराबी की वजह से शहरी जलापूर्ति योजना प्रभावित होती है। लाखों रुपए जलापूर्ति योजना के नाम पर खर्च किए जा चुके हैं। इसके बावजूद न तो व्यवस्था सुधरी है और न ही लोगों की परेशानी की ही कमी हुई है। आदिवासी समाज सात को मानव श्रृंखला बनाएंगे। आदिवासी समाज के अधिकार को लेकर सात सितंबर को मानव श्रृंखला बनाया जाएगा। इसको लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। संयुक्त आदिवासी सामाजिक संगठन के प्रतिनिधियों ने शनिवार को विधायक लोबिन हेम्ब्रम से मुलाकात की और मानव श्रृंखला कार्यक्रम के आयोजन को लेकर जानकारी दी। मुख्यमंत्री ने अन्नपूर्णा देवी को केंद्रीय मंत्री बनने पर दी शुभकामनाएं। मुख्यमंत्री Hemant Soren से कांके रोड रांची स्थित उनके आवासीय कार्यालय में शनिवार को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री सह कोडरमा सांसद अन्नपूर्णा देवी ने मुलाकात की। मुख्यमंत्री से यह उनकी शिष्टाचार भेंट थी। मुख्यमंत्री ने सांसद अन्नपूर्णा देवी को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री बनाए जाने पर उन्हें शुभकामनाएं और बधाई दी। मुख्यमंत्री ने विश्वास जताया कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा व्यवस्था, महिला सशक्तिकरण सहित राज्य के सर्वांगीण विकास में केंद्रीय राज्य मंत्री के रूप में अन्नपूर्णा देवी का सहयोग राज्यवासियों को प्राप्त होगा।
मॉब लिंचिंग पर सरकार जल्द बनाएगी कानून। ऑल मुस्लिम यूथ एसोसिएशन ने झारखंड में मॉब लिंचिंग पर कानून बनाने की मांग की है। इसको लेकर शनिवार को आमया का एक प्रतिनिधिमंडल संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम और अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हफीजुल हसन से मिला। अध्यक्ष एस अली के नेतृत्व में प्रतिनिधिमंडल ने मंत्री को एक स्मारक पत्र सौंपा। अध्यक्ष ने दोनों मंत्रियों को बताया कि 17 मार्च 2016 से 29 मार्च 21 तक झूठी अफवाह और अन्य आरोप लगाकर राज्य के विभिन्न जिलों में 50 से अधिक मॉब लिंचिंग की घटनाएं हुई है। इस घटना में उनतीस लोगों की मौत भी हुई है, जबकि इक्कीस गंभीर रूप से घायल है। इन घटनाओं में केवल दो ही घटना में फास्ट ट्रैक कोर्ट में फैसला हुआ है। मतदाता सूची विशेष पुनरीक्षण कार्यक्रम 2022 का व्यापक प्रचार प्रसार करें। साथ ही प्रखंड स्तर पर मतदाता विशेष पुनरीक्षण कार्यक्रम में स्थानीय राजनीतिक दलों का सहयोग लेते हुए इस पुनरीक्षण कार्यक्रम को सफल बनाना सुनिश्चित करें। यह बातें पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने कही। वे शनिवार को एनआईसी के सभागार में जिले के सभी निर्वाचन निबंधन पदाधिकारी, सहायक निर्वाचन निबंधन पदाधिकारी के साथ बैठक कर रहे थे। दो लाख के इनामी पीएलएफआई एरिया कमांडर गिरफ्तार। पश्चिमी सिंहभूम जिले की पुलिस ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के एरिया कमांडर सहित तीन उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार उग्रवादियों में पीएलएफआई के एरिया कमांडर सुजीत कुमार राम उर्फ साहू, राजू भूया और महावीर सिंह शामिल हैं। इनके पास से पाँच राइफल, सात मैगजीन, एक देसी पिस्टल, सत्रह गोलियां, एक डबल बैरेट बंदूक, आठ गोलियां, सात पॉइंट छः पाँच बोर का तीस गोली बरामद किए गए हैं। रूपा तिर्की मामला। साहेबगंज की महिला थानेदार रूपा तिर्की की संदिग्ध परिस्थिति में मौत के मामले में नई दिल्ली स्थित राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग ने झारखंड सरकार को पत्र लिखकर 9 सितंबर तक विस्तृत रिपोर्ट और इस मामले में अब तक की गई कार्रवाई की जानकारी मांगी है। उक्त पत्र मुख्य सचिव को संबोधित करता हुआ है। आयोग का पत्र पूर्व में भी आया था, जिसका जवाब राज्य सरकार ने 16 जून को ही भेज दिया था और रूपा तिर्की मामले में अपनी रिपोर्ट आयोग को भेज दी थी। धन्यवाद।